भाजपा विधायक balmukund acharya फिर विवादों में, वक्फ बोर्ड को लेकर अब दिया है बड़ा बयान। राजस्थान में मीट की दुकानों को बंद कराने को लेकर सुर्खियों में आए bjp विधायक balmukund acharya ने एक बार फिर बड़ा बयान दिया है। कहा, अगर वक्फ बोर्ड की आवश्यकता नहीं है तो इसे बंद कर देना चाहिए। विधायक ने एक फिल्म में प्रमोशन कार्यक्रम में मीडिया से बातचीत करते हुए ये बयान दिया। उन्होंने कहा, कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिन पर सरकार मंत्रिमंडल से राय-मशविरा करती है, लेकिन कुछ चीजें जो गलत हैं उन्हें ठीक करना चाहिए। अगर उनकी आवश्यकता नहीं है तो उन्हें बंद कर देना चाहिए। आचार्य ने कहा कि जब भारत का बंटवारा हुआ था तो जिन लोगों को सनातन से प्रेम था उन्होंने भारत में रहने का फैसला किया, जबकि जिनका विश्वास नहीं था वो पाकिस्तान चले गए। उन्होंने कहा कि भारत में सभी सनातन पर विश्वास करने वाले लोग हैं, लेकिन कुछ लोग माहौल खराब करना चाहते हैं। विधायक ने पिछले गहलोत सरकार पर भी निशाना साधा। उन्होंने कहा कि पिछले सरकार में गंदे बोल वाले मंत्री थे। उन्होंने बिना नाम लिए पूर्व मंत्री शांति धारीवाल पर निशाना साधते हुए कहा कि मंत्री कहते हैं कि ये मर्दों का प्रदेश है। उन्होंने कहा कि ऐसे में महिलाओं के साथ दुराचार, बलात्कार जैसी घटनाएं हुई हैं। आचार्य के बयान पर राजनीतिक घमासान शुरू हो गया। कांग्रेस ने balmukund acharya के बयान की निंदा की है और कहा है कि ये बयान सामाजिक सद्भाव बिगाड़ने वाला है। जयपुर में हवा महल की सियासी हवा बदलते ही balmukund acharya विधायक बनते ही चर्चाओं में आ गए। नवनियुक्ति विधायक प्रमाण पत्र लेते ही एक्शन मोड में आ गए थे। अफसरों को अवैध मीट की दुकानें बंद करवाने के निर्देश दिए थे। अफसरों से कहा था, क्या जयपुर को कराची बनाना चाहते हो? इसके बाद पुलिस ने अवैध मीट की दुकानें हटवा दी थीं। बता दें, balmukund acharya जब से विधायक बने हैं सुर्खियों में रहते आ रहे हैं। धन्यवाद।